तो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम तेल डालेंगे इसमें राई एट करेंगे जीरा डालेंगे अब हम इसमें कटा हुआ हरा मिर्ची डालेंगे इसमें कुछ बेजी सेट करेंगे जैसे आलो और गोवी इसे एक्षे से मिला लेंगे आप चाहे तो इसमें और भी वेडिटेबल सेट कर सकते हैं आप हम इसमें मसाले रच करेंगे मिर्टी पाउडर इसमें मिलालेंगे आप हम इसमें जलिया एक्ष करेंगे इसमें मिलाएंगे अब हम इसमें वाटर रेट करेंगे इसे अच्छे से मिला लेंगे इसमें नमक स्वाद अनुसार डालेंगे अब हम पोकर कर रखकर लगा देंगे और इसे लगबख 2-3 सीटी तक पकने देंगे हमारा दल्य तयार है यह अच्छे से पकड़ा है आपको यह रेसिपी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएगा एंड प्रीज सब्सक्राइब माई चैनल